So hello guys, my name is Vipul Shukla, ठीक है। और हु आई एम, मैं कौन हूँ जो मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ या पढ़ा रहा हूँ। तो मैं देखो एक equity dealer हूँ, मैं ट्रेड करवाता हूँ, ट्रेड करता भी हूँ। तो मैं अभी equity dealer हूँ। मैं equity dealer कैसे बना? मैं equity dealer बना जब मैंने NISM यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट सिक्योरिटी मार्केट का एग्ज़ाम दिया, which is NISM series 8, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है equity dealer बनने के लिए, समझे। तो मैंने NISM का एग्ज़ाम दिया था जिसमें मेरे 76 कुछ मा-, 76 मार्क्स आए थे। और इसमें होता क्या है, देखिए, इसमें आपको 100 क्वेश्चंस दिए जाएंगे एग्ज़ाम में, 100 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जिसमें से 60 मार्क्स जो होते हैं वो पासिंग मार्क्स होते हैं। क्या होते हैं वो? पासिंग मार्क्स होते हैं। और इसमें वन बाय फोर्थ क्या होती है? नेगेटिव मार्किंग होती है, नेगेटिव मार्किंग होती है। तो अगर आपको ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो आपको एटलीस्ट 60 मार्क्स तो चाहिए पड़ेंगे, और अगर आप गलत करते हैं तो 1/4 इसमें नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है। तो अगर आपको equity dealer बनना है, अगर आपको equity dealer बनना है तो आपको NISM का एग्ज़ाम देना ही पड़ेगा। You do not have any options, you have to give this exam. After passing this exam, अगर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट है, ठीक है, और आपने NISM series 8 का एग्ज़ाम दे दिया, तो आपको अगर कहीं पे भी जॉब के लिए अप्लाई करेंगे किसी भी ब्रोकिंग फर्म में, तो उसमें होगा क्या, आपको एटलीस्ट ट्वेंटी के टू थर्टी के और भी ज़्यादा की अच्छी खासी सैलरी मिल सकती है। अगर if you are a fresher so you can expect that you will get the salary about twenty K to thirty K के आसपास, डिपेंड करता है। If you have, if you are experience person, कहीं पे भी आप अगर आपने काम किया है तो आप एक्सपेक्ट कर लीजिए 30 से 50 हज़ार तक की जॉब आपकी equity as equity dealer, equity dealer कहीं पे नहीं गई, समझे। तो आपको सिंपली करना क्या है, आपको NISM series 8 का एग्ज़ाम देना है, जो कि बिल्कुल कठिन नहीं होता, बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। इसमें होता क्या है, आपको ना सिक्योरिटी मार्केट, फाइनेंशियल मार्केट, जो फाइनेंशियल मार्केट होता है ना, फाइनेंशियल मार्केट आपको पता ही होगा, फाइनेंशियल मार्केट, और इसको हम सिक्योरिटी मार्केट भी कहते हैं, security market, इसके बारे में आपको बेसिक्स पढ़ाया जाता है, जिसके बारे में आपको फ्यूचर्स के बारे में बताया कि फ्यूचर क्या होते हैं, ऑप्शंस क्या होते हैं, इंट्राडे क्या होता है, हैं, स्विंग ट्रेडिंग क्या होती है, और इसके बारे में आपको डिटेल बताया जाएगा। आईपीओ कैसे लॉन्च होता है, इनिशियल जिसको हम बोलते हैं इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, इसको हम आईपीओ बोलते हैं, ठीक है। तो ये आईपीओ क्या होता है, तो इस चीज़ के बारे में आपको बताया जाएगा और समझाया जाएगा। तो NISM का सीरीज़ एट, इसमें काफ़ी सारे एग्ज़ाम होते हैं। NISM का certificate, certificate, ठीक है, इसमें ना काफ़ी सारे एग्ज़ाम होते हैं। सीरीज़ एट होता है जो कि इसको बोलते हैं equity and derivative exam, ठीक है। सीरीज़ एट को NISM के सीरीज़ एट को बोलते हैं equity and derivative exam. और सीरीज़ फाइव भी होता है, सीरीज़ सिक्स भी होता है। तो कोई कोई रिसर्च एनालिस्ट की भी तैयारी करता है, रिसर्च एनालिस्ट, ठीक है। और investment foundation, investment adviser, investment adviser, इसके दो लेवल होते हैं, लेवल वन होता है और लेवल टू होता है। पंद्रह बीस एग्जाम होते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट होते हैं वो कुछ ही होते हैं। इम्पोर्टेंट में मैंने आपको बता ही दिया, सीरीज़ एट, सीरीज़ एट का होता है जो कि होता है equity वाला, ठीक है। और सीरीज़ फाइव होता है रिसर्च वाला, और इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र का एक होता है, और रिसर्च एनालिस्ट के भी रिस्क मैनेजमेंट का भी होता है। फिर तो भतेरे एग्ज़ाम होते हैं। लेकिन अगर आपको फाइनेंस में किसी भी ब्रोकिंग फर्म में अगर आपको जॉब करनी है तो आपको सिंपली सीरीज़ एट लेना है, which is equity and derivative, और रिसर्च एनालिस्ट का ले लेते हैं तो वो आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाता है, because research analyst का जो एग्ज़ाम होता है ना, वो आपको बेसिकली इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से कैसी कंपनी मार्केट में आती है, कैसे उनका आईपीओ निकलता है, कैसे जो बिजनेस एनालिस्ट होते हैं और इन्वेस्टर्स होते हैं उनको भापते कैसे, और पूरा उस कंपनी को एनालाइज कैसे करते हैं, तो उसके रिसर्च एनालिस्ट में आपको ये बताया जाएगा। तो जो भी इन्वेस्टमेंट होती है ना, पहले रिसर्च एनालिस्ट कंपनी के बारे में एनालिसिस करते हैं, उसके बाद उस कंपनी में वो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसमें ये बताया जाएगा। अब ये वीडियो एक इंट्रोडक्शन वीडियो था NISM certificate exam के बारे में कि what is NISM। तो मैंने सब कुछ बता दिया आपको। NISM National Institute of Security Market होता है, ठीक है। और क्यों होता है, क्या करना पड़ता है, इससे बनते क्या है, equity dealer बनते हैं। फ्रेशर बीस से पच्चीस हज़ार की जॉब मिल सकती है, ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो वेल एंड गुड, और ये ले लेंगे certificate तो ईजिली जॉब कहीं पे भी मिल जाएगी। एक्सपीरियंस है तो तीस से पचास हज़ार तक की जॉब लग जाती है। तो बेसिकली ये नेक्स्ट वीडियो में अब मैं आपको बताऊंगा, बेसिकली मैं आपको क्या बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में ना, मैं आपको सीरीज़ 8 के बारे में डिटेल में, डिटेल में पढ़ाऊंगा, स्टडी करूंगा चैप्टर वाइज, ठीक है। तो इसमें ना NISM exam series 8 which is equity and derivative, equity and derivative के सारे चैप्टर्स मैं आपको बताऊंगा, पढ़ाऊंगा। तो अगर आपने ये वीडियो सारी जो मैं आगे लाता जाऊंगा वो अगर आपने पढ़ ली ना तो आपको डेफिनेटली सीरीज़ 8 जो एग्ज़ाम है ये क्लियर हो जाएगा। और अगर आपने एक बार, अ, equity and derivative का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया, यानी 60 मार्क्स लेता है, तो आप कहीं पे भी ब्रोकिंग फर्म में जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो you can easily get good salary. और फिर फाइनेंशियल मार्केट है, बंदा खुद से भी ट्रेड या Investing करता है तो और भी पैसे कमा लेता है। अगर आप जब ब्रोकिंग फर्म में काम करेंगे तो आप दो चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छे से सीखेंगे, which is Investing and which is trading. आपके लिए क्या बेटर होता है, क्या होता है, वो आप आगे करेंगे जब आप मार्केट को अच्छे से समझ लेंगे, सीख लेंगे, तो वो चीज़ आप कर पाएंगे जब आप ब्रोकिंग फर्म में काम करेंगे। तो ब्रोकिंग फर्म में काम करने के लिए आपको ये एग्ज़ाम तो देना ही है सीरीज़ 8 का, which is equity and derivative, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अब मैं आगे आपको चैप्टर वाइज वीडियो बताऊंगा सीरीज़ 8 की। Thank you so much, thank you for watching, bye bye.